22 जनुरी का दिन राम भक्तों के लिए इतना सुखमे दिन था जिने हम सब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं क्योंकि 22 जनुरी को वो शपना साकार हुआ जिस अपने को राम भक्त या हमारा पूरा विज्व 500 सालों से देख रहा था और इस अपने को साकार करने के लिए प्रतेक व्यक्ति ने कहीं न कहीं अपना योगदान जरूर दिया यहां तक की कई लोगों ने अपने जान की भी परवान नहीं की वे चाहे छोटे हों, बड़े हों या बुड़े हों सभी ने अपना-पना महत्वपूर्ण योगदान दिया बिल्कुल वैसे ही जैसे राम सेतू बनाते शमय गिलहरी ने दिया था आप में से कहीं लोगों को रामयाड में दिये गए गिलहरी के योगदान तो पता होंगे और यदि नहीं पता हैं तो सुनिए लेकिन उसके पहले चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए भगवार नाम फुल बनाने के लिए अपनी सेना के उत्सास अमरपन और जुनून को देखकर काफी खुश होते हैं उस वक्त वहाँ एक गिलहरी भी थी जो मुख से कंकल उठाकर नदी में डाल रही थी उसे ऐसा बार-बार करते हुए एक वानर देख रहा था कुछ देर बाद वानर गिलहरी को देखकर मजाग बनाता है वानर कहता है गिलहरी तुम इतनी छोटी सी हो समुध से दूर रहो कहीं ऐसा ना हो कि तुम इनी पत्थरों के नीचे दब जाओ या सुनकर दूसरे वानर भी गिलहरी का मजाग बनाने लगते हैं गिलहरी या सब सुनकर बहुत दुखी हो जाती है भगवान राम भी दूर से या सब होता देखते हैं गिलहरी की नजर जैसे ही भगवान राम पर पढ़ती है वो रोते रोते भगवान राम के समीप पहुंचाती है और भगवान से सिकायत करती है तब बगवान राम खड़े होते हैं और वानर सेना को दिखाते हैं कि गिलहरी ने जिन कंकोड़ो वा छोटे पत्थरों को फेका था वे कैसे बड़े पत्थरों को एक दूसरे से जोड़ने का काम कर रहे हैं बगवान राम कहते हैं कि अगर गिलहरी इन कक्ड़ों को नहीं डालती तो तुम्हारे फेके गए सारे पत्थर इधर उधर बिखरे रहते। फुल बनाने के लिए गिलहरी का भी योगदान वानर सेना के सदस्यों जैसा ही अमूले है। तो देखा आपने हमारे भगवान राम कितने करुणा मई और दयालू भाव के हैं। इसी तरह का अमूले योगदान हमारे संस्थान के बच्चों का भी है कि मन को मोह लेने वाला है। आपको कैसा लगा? कौन सा सबसे अच्छा लगा? कॉमेंट में जरूर बताएं।